Hello students, Vinay Mishra this side, welcome to your channel Real Concept. आज हम लोग बातचीत करेंगे, आज हम लोग किसकी बातचीत करेंगे बच्चों? आज हम लोग बातचीत करेंगे Hydrogen Sulphide gas के बारे में। इस सीरीज में हम लोग लगभग पाँच छः गैस को डिस्कस कर चुके हैं, लेकिन आज जो हम लोग डिस्कस करेंगे Hydrogen Sulphide gas किसके बारे में, H2S के बारे में कंप्लीट स्टडी करेंगे। और जो वीडियो होगा UP polytechnic, Bihar polytechnic, Jharkhand polytechnic, जितने भी स्टेट के Polytechnic, यहाँ से क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं और यहाँ से क्वेश्चन एकदम फिक्स होते हैं, टेंशन मत लीजिए। और अगर पिछला वीडियो नहीं देखें तो जाकर के ज़रूर देखिए। अमोनिया गैस के बारे में मैंने बताया है, ऑक्सीजन गैस के बारे में, क्लोरीन गैस के बारे में, हाइड्रोजन गैस के बारे में, नाइट्रोजन गैस के बारे में। और आज हम लोग डिस्कस करेंगे Hydrogen Sulphide, यानी कि यहाँ से जितने भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं, यानी कि पूरा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी मैं बताऊंगा, chemical property, physical property, chemical reactions, usage, यहीं से क्वेश्चंस आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं और कोई अलग से क्वेश्चंस नहीं पूछा जाता है। तो बिल्कुल वीडियो स्किप मत करिएगा। स्टार्ट करते हैं, स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम लोग सल्फर सॉरी Hydrogen Sulphide का फॉर्मूला आप लोगों को पता है क्या होता है, H2S होता है। और सबसे पहले हम लोग मेथड जान लेते हैं, किन किन मेथड से Hydrogen Sulphide gas को यानी H2S को हम प्रिपेयर कर सकते हैं। ठीक है, किन मेथड से हम लोग Hydrogen Sulphide gas को प्रिपेयर कर सकते हैं। तो पहला मेथड मैं बताऊँ आप लोगों को, आप लोग खुद ही समझिएगा। सल्फाइड्स पर हम क्या करते हैं, एसिड का, सल्फाइड के साथ, किसी भी सल्फाइड के साथ हम क्या करते हैं, एसिड का रिएक्शन करवाते हैं तो Hydrogen Sulphide gas मिल जाता है। चलो हम ले लेते हैं एफ ई एस ले लेते हैं। ठीक है, क्या ले लेते हैं, फेरस सल्फाइड। ठीक है, अब इसके साथ एसिड यानी कि चलो H two S O four sulphuric acid हमने ले लिया, तो क्या प्रोडक्ट बनेगा, प्रोडक्ट आपका बनेगा, देखो ये, ये बन जाएगा F E S O four, क्या बन जाएगा, F E S O four plus H two S बनेगा। यानी जो हमें प्रिपेयर करना था उस मेथड से प्रिपेयर कर सकते हैं। यानी कि, आ, सल्फाइड के साथ क्या, किसी, किसी का भी सल्फाइड के साथ हम क्या करेंगे, एसिड का रिएक्शन कराएंगे, एसिड का रिएक्शन कराएंगे तो H2S गैस हमें मिल जाएगा। ठीक है, और, और भी मेथड है, बहुत सारे मेथड्स हैं। अगर दूसरे मेथड की मैं बातचीत करूं, अगर मैं दूसरे मेथड की बात करूं तो सबसे पहले हम लेबोरेटरी मेथड जान लेते हैं, यानी कि लैब में किस मेथड से Hydrogen Sulphide gas को बनाया जाता है। जो मैंने, मैंने मेथड बताया कि एफ ई एस यानी कि F E S plus H two S O four, ठीक है, तो क्या बनेगा F E S O four. इसे हम, इसे ही हम क्या बोलते हैं, लेबोरेटरी मेथड से बना हुआ Hydrogen Sulphide है ये। ठीक है, इस मेथड को क्या बोलते हैं, लेबोरेटरी मेथड। देखो आपको दिख रहा होगा Hydrogen Sulphide gas हमें मिल जा रहा है। ठीक है, और, और भी बहुत सारे मेथड मैं आपको बता देता हूँ, जैसे कि सिंपली अगर क्या करते हैं, हाइड्रोजन का रिएक्शन सल्फर से करते हैं तो क्या बन जाता है, H2S बन जाता है। क्या बन जाता है, Hydrogen Sulphide gas बन जाता है। ठीक है, और भी बहुत सारे रिएक्शन आप लोग का, अभी मैं आपको केमिकल प्रॉपर्टी पढ़ाऊंगा तो आपको बताऊंगा। अब हम लोग फिजिकल प्रॉपर्टी के बारे में थोड़ा जान लेते हैं। इसके फिजिकल प्रॉपर्टी के बारे में जान लेते हैं। किसके बारे में, फिजिकल प्रॉपर्टी, क्योंकि यहाँ से आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। ठीक है, अगर देखा जाए तो जो Hydrogen Sulphide gas है कैसा है, कलरलेस, यानी इसका कोई कलर नहीं होता। आपके एग्जाम में क्वेश्चन का पूछा जा सकता है, हाइड्रोजन सल्फाइड का कलर बताइए, किस कलर की गैस है, तो क्या बताना, ऑप्शन में देखना कलरलेस कहीं दिख रहा हो तुरंत ट्रिक मार देना है, करना तुरंत टिक करना है कलरलेस। ठीक है, और जो इसका स्मेल होता है, जो इसका स्मेल होता है रोटन एग्स के जैसा, यानी कि सड़े हुए अंडे के जैसा होता है। कैसा होता है भाई, सड़े हुए अंडे के जैसा इसका स्मेल होता है। जो Hydrogen Sulphide gas होता है H2S, इसका स्मेल कैसा होता है, रोटन एग्स के जैसा होता है। ठीक है, सड़े हुए अंडे के जैसे। वायु से भारी होती है, ध्यान रखना आप लोग, क्या बताया मैंने, एयर से हैवी होती है, यानी कि हम क्या लिख सकते हैं, हैवियर देन एयर, यानी कि एयर से क्या होती है, ये हैवी होती है। आपके एग्जाम में पूछा जाता है हैवी होती है कि कम होती है, ठीक है, हल्की होती है, ऐसे क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। क्या बताएंगे आप कि एयर से ये हैवी होती है, भारी होती है। और जो वाटर में क्या होता है, ये सॉल्यूबल होता है। क्या बताया मैंने, सॉल्यूबल इन वाटर। एक एक पॉइंट को आप लोग याद रखना, जितने मैं प्रॉपर्टी आपको बता रहा हूँ। सॉल्यूबल इन वाटर, यानी वाटर में क्या होता है, घुलनशील होता है। वाटर में इजीली क्या होता है, ये सॉल्यूबल होता है। ठीक है, और, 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 और क्या बताया मैंने, इसकी प्रॉपर्टी की हम लोग बातचीत करें, इसकी प्रॉपर्टी की हम लोग बातचीत करें। और जो इसका नेचर होता है कैसा होता है, एसिडिक होता है। जो Hydrogen Sulphide gas होता है किस नेचर का होता है, एसिडिक नेचर का होता है। आपके एग्जाम यहाँ से भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं। फिजिकल प्रॉपर्टी हम लोग देख लिए, अब हम लोग थोड़ा सा केमिकल प्रॉपर्टी की बातचीत कर लेते हैं। केमिकल प्रॉपर्टी की बातचीत कर लेते हैं। केमिकल प्रॉपर्टी से भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ऐसा नहीं कि यहाँ से क्वेश्चन से नहीं पूछा जाता है। और केमिकल प्रॉपर्टी यानी कि किन किन चीज़ों से रिएक्शन करके क्या चीज़ बनाएगा, यानी कि केमिकल रिएक्शन के बारे में हम लोग बातचीत करेंगे अच्छे से। ठीक है, तो उसको हम लोग जान लेते हैं। सबसे पहले हम ये जान लेते हैं कि ये कंबस्टिबल होता है कि नहीं होता है। ओ टू की प्रेजेंस में, ओ टू के प्रेजेंस में आपको पता है बिना ऑक्सीजन के कुछ भी नहीं जलता, यानी ओ टू के प्रेजेंस में, ठीक है, यह ब्लू फ्लेम के साथ जलती है। कैसे? ब्लू फ्लेम के साथ ये क्या करती है, ये जलती है।
यानी कि क्या करती है, ब्लू फ्लेम के साथ ये जलती है, लेकिन किसी पदार्थ के जलने में सहायक नहीं होती। यानी कि क्या होता है, ये हेल्पफुल नहीं होता है कम्बसन में, लेकिन ये खुद क्या करती है, ब्लू फ्लेम के साथ जलती है इन प्रेजेंस ऑफ ऑक्सीजन, ठीक है, ओ टू के प्रेजेंस में ये जलती है, ठीक है। हम अब हम लोग बातचीत कर लें, इसका रिएक्शन देख लेते हैं, किन किन चीज़ों से रिएक्शन करके क्या बनाएगा। क्या बताया मैंने, ऑक्सीजन के साथ रिएक्शन करके क्या बनाएगा। अगर रिएक्शन किसके साथ करवाएंगे, ऑक्सीजन के साथ, किसका रिएक्शन, H2S का, Hydrogen Sulphide का रिएक्शन ऑक्सीजन के साथ करते हैं, ठीक है। तो क्या बनेगा, चलो मैं बैलेंस्ड इक्वेशन लिख दे रहा हूँ आप लोगों को ताकि कोई दिक्कत ना हो। Three O two, two H two S, तो क्या बन जाएगा बताइए आप लोग, two H two O, two H two O बनेगा, फिर क्या बनेगा, टू एस ओ टू, ठीक है। यानी ऑक्सीजन के साथ रिएक्शन करेगा Hydrogen Sulphide तो क्या बनाएगा, ये फॉर्मेशन होगा आपका, ठीक है। आप लोग ध्यान से देखना, कहीं से कोई दिक्कत आई कमेंट करके बताइएगा आप लोग, ठीक है। हम लोग अगर इस पर हम लोग टेम्परेचर का इफेक्ट देखें, अगर इस पर हम टेम्परेचर का इफेक्ट देखें Hydrogen Sulphide पे, तो यह 400 डिग्री सेल्सियस, 400 डिग्री सेल्सियस से लेकर के 1700 डिग्री सेल्सियस तक ये क्या करती है, अपने एलिमेंट्स में डिकम्पोज हो जाती है। यानी कि, यानी कि क्या बताया मैंने, अपने एलिमेंट्स में क्या हो जाती है, ये डिकम्पोज हो जाती है। कितने टेम्परेचर पे, 400 डिग्री सेल्सियस से 1700 degree Celsius, H two plus S में क्या हो जाती है, ये डिकम्पोज हो जाती है, ठीक है। चलिए आगे हम लोग बातचीत कर लेते हैं कि और किससे रिएक्शन करके क्या बनाएगा। अगर हम लोग, अ, सोडियम हाइड्रोक्साइड का रिएक्शन करें तो देखें क्या बनाएगा, ठीक है। बेसिकली साल्ट बनाएगा, क्या बनाएगा, सॉल्ट बनाएगा, ठीक है। और जो होगा वो जो सॉल्ट बनाएगा कैसा होगा, एसिडिक प्रॉपर्टी का होगा, यानी कि एन ए ओ एच के साथ सोडियम हाइड्रोक्साइड, यानी कि बेस के साथ ये रिएक्शन करता है, ठीक है। तो क्या बनाएगा, two N O H plus H two S, formation क्या हो जाएगा, N A two S plus two H two O, यानी कि एक कहीं ना कहीं एक सॉल्ट बना रहा है। क्या बना रहा है, सॉल्ट बना रहा है। और जो सॉल्ट होगा, जो ये सॉल्ट होगा किसकी प्रॉपर्टी क्या होगी, एसिडिक होगी। किसकी प्रॉपर्टी कैसी होगी, एसिडिक होगी, समझिएगा आप लोग, ठीक है। आप लोग हैलोजन के साथ रिएक्शन करके देख लेते हैं कि हैलोजन के साथ रिएक्शन करेगा तो क्या फॉर्मेशन करेगा, ठीक है। आप लोगों को पता है हैलोजन क्या होता है। हैलोजन के साथ अगर ये रिएक्शन करता है तो क्या बनाता है, H two S Hydrogen Sulphide किसके साथ, एक एक हैलोजन को कोई भी ले लो, क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन, कोई भी ले लो। चलो मैं क्लोरीन ले लेता हूँ, इसका रिएक्शन मैं कराता हूँ, इसका रिएक्शन मैं कराता हूँ H2S साथ, तो क्या बन जाएगा, टू एच सी एल बन जाएगा, ठीक है, प्लस सल्फर, यानी कि हेलोजन साथ हम Hydrogen Sulphide का रिएक्शन कराते हैं तो क्या बनता है, ये फॉर्मेशन होता है, ठीक है। और भी हम लोग देख लेते हैं, अगर एसिड के साथ रिएक्शन कराते हैं, किसके साथ, एसिड के साथ रिएक्शन कराते हैं तो क्या बनेगा। चलो एसिड में सल्फ्यूरिक एसिड ले लेते हैं, H two S O four ले लेते हैं। जब इसका रिएक्शन किसके साथ कराते हैं, H2S के साथ, तो क्या बन जाएगा, two H two O plus S O two plus S, ठीक है। एसिड के साथ रिएक्शन करके Hydrogen Sulphide क्या बनाएगा, ये फॉर्मेशन होगा। चीज़ें समझ में आ रही है आप लोगों को? कहीं से कोई दिक्कत आती है कमेंट बॉक्स में कमेंट करिएगा, कोई दिक्कत नहीं आएगी आपको, ठीक है। और सल्फर डाइऑक्साइड के साथ रिएक्शन करके क्या बनाएगा, ये रिएक्शन मैंने शायद बताया था, चलिए मैं बता देता हूँ। अगर सल्फर डाइऑक्साइड के साथ रिएक्शन करता है Hydrogen Sulphide तो क्या बनाएगा, जब सल्फर डाइऑक्साइड यानी एस ओ टू के साथ रिएक्शन करेगा तो क्या बनाएगा, ये भी जान लेते हैं। क्या बनेगा, two H two O plus three S, यानी सल्फर गैस के फॉर्मेशन में भी इसका यूज किया जाता है। यूजेज मैं बताऊंगा आपको, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। आप लोग रिएक्शन याद रखना, यहाँ से यूजेज के बारे में मैं आप लोगों को बताऊंगा, ठीक है। और, और भी रिएक्शन करके हम लोग देख लेते हैं। एसिड के साथ रिएक्शन, एस ओ टू के साथ रिएक्शन देख लिया हमने, ठीक है। अब आप हम लोग मेटल के साथ रिएक्शन करके देखते हैं कि मेटल के साथ रिएक्शन करेगा तो क्या बनाएगा, मेटल के साथ रिएक्शन करेगा तो क्या बनाएगा। अब देख लेते हैं मेटल के साथ रिएक्शन करेगा Hydrogen Sulphide तो क्या बनाएगा, ठीक है। बेसिकली ये मेटल के साथ रिएक्शन करके उनका सल्फाइड बनाता है, क्या बनाता है, सल्फाइड बनाता है, ठीक है। चलो मैं सिल्वर को ले लेता हूँ, यानी two A G plus Hydrogen Sulphide H two S, तो क्या बनाएगा, उसका सल्फाइड बनाएगा, यानी कि जो सिल्वर मेटल लिया हमने उसका क्या बनाएगा, ये sulphide A G two S silver sulphide बनाएगा, ठीक है। और क्या बन जाएगा, देखो हमारा एच टू बच रहा है, यानी कि मेटल के साथ रिएक्शन करेगा तो ये चीज़ें बनाएगा, ठीक है। चीज़ें समझ में आ रही है आप लोगों को? चलिए हम लोग थोड़ा सा वो देख लेते हैं इसका यूज, क्योंकि यहाँ से बहुत सारे क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं, ठीक है। तो इसके यूज के बारे में भी जान लेते हैं, यूजेज कहाँ कहाँ पे होते हैं इसके हम लोग जान लेते हैं, ठीक है। यूजेज की हम लोग बातचीत करें तो इसका यूज कहाँ कहाँ किया जाता है, क्योंकि यहाँ से भी क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। It is use to produce H two S O four, यानी सल्फ्यूरिक एसिड बनाने में इसका यूज किया जाता है, एंड सल्फर, सल्फर बनाने में भी इसका यूज किया जाता है और सल्फ्यूरिक एसिड बनाने में इसका यूज किया जाता है। It is use to, it is use to, और इसका यूज कहाँ किया जाता है, it is use to create a variety of inorganic sulphide. बहुत प्रकार के इनऑर्गेनिक सल्फाइड्स को भी, इनऑर्गेनिक सल्फाइड्स को भी बनाने में इसका यूज किया जाता है, ठीक है। Use to create pesticides, leather, dyes, क्या बनाने में, leather, dyes and pharmaceutical में भी इसका यूज किया जाता है। ठीक है, चीज़ें समझ में आ रही हैं आप लोगों को। फार्मास्यूटिकल में इसका यूज किया जाता है। एक मेन यूज इसका और देख लो आप लोग, इसका यूज कहाँ किया जाता है। It is used, it is used, used to produce heavy water, it is used to produce heavy water. किस कहाँ पे यूज किया जाता है? हैवी वाटर प्रोड्यूस करने में इसका यूज किया जाता है। For nuclear power plant, for nuclear power plant, nuclear power plant के लिए हैवी वाटर का भी फॉर्मेशन किया जाता है। ठीक है, हैवी वाटर इसलिए बनाया जाता है, जो इसका यूज कहाँ करते हैं? न्यूक्लियर पावर प्लांट में करते हैं। अगर आप लोग डिप्लोमा करने जाते हैं वहाँ पे आप लोग पढ़ेंगे न्यूक्लियर पावर प्लांट के बारे में अच्छे से, अगर इलेक्ट्रिकल ब्रांच आप लोग लेते हैं तो। ठीक है, और आप लोगों को दिक्कत आती तो मैं बता दूंगा, लेकिन वैसे कोई ज़रूरत नहीं है। ठीक है, बस आप लोगों को ये चीज़ यूज जानना है, सीखना है। ठीक है, चलिए फिर मिलते हैं अगले दिन अगले वीडियो के साथ। एक वीडियो, एक गैस और हम लोग डिस्कस करेंगे हाइड्रोजन क्लोराइड गैस के बारे में। उसके बाद इंपॉर्टेंट गैस खत्म हो जाएगा और हम लोग क्या करेंगे, और हम लोग क्या करेंगे लास्ट में टोटल इंपॉर्टेंट गैसेस, जितने भी क्वेश्चंस आपके एग्जाम में पूछे गए प्रीवियस ईयर में और जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, सारे क्वेश्चन हम आपको डिस्कस करेंगे एक ही वीडियो में। लगभग थर्टी टू फोर्टी क्वेश्चन होगा जो मैं आप लोगों को पूरा प्रोवाइड कराऊंगा रिकॉर्ड करके ही। ठीक है, क्योंकि लाइव क्लास में थोड़ी दिक्कत आ रही है, नेटवर्क का इशू आ रहा है गांव में, तो इसलिए हम आप लोगों को ये प्रोवाइड कराएंगे। चलिए मिलते हैं अगले दिन अगले वीडियो के साथ। अगर आप सब्सक्राइब किए हैं चैनल को तो बेल आइकॉन को दबाइएगा, जिससे सारे अपडेट्स मिलते रहेंगे, सारे अपडेट्स आपको मिलते रहेंगे Polytechnic से रिलेटेड। ठीक है, और नाइन टेंथ का कोई बच्चा है तो उसको बताइए रियल Concept पे आकर के बहुत सारी वीडियोज पढ़े हैं नाइन टेंथ के, पूरे नोट्स के साथ पढ़ाई करें। चलिए मिलते हैं अगले दिन अगले वीडियो के साथ। Thank you so much. Real Concept.